हेलो दोस्तों, कैसे हैं? यूट्यूब चैनल Ankush Vlog में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम देखिए आए हुए हैं घूमने के लिए अपना गांव एरिया से कुछ दस किलोमीटर दूर में एक शिव मंदिर है, माता जी का भी मंदिर है। उस स्थान का नाम है गौरीदह। तो आज हम घूमने के लिए आए हैं इधर। और देखिए आप लोग को बता दें कि ओ, क्या बोलते हैं, बहुत ही अच्छा खासा जगह है। और ऐसे भी बोलते हैं कि भोलेनाथ शंकर भगवान जी हमारे जो हैं पर्वत पर ही वास करते हैं। तो देखिए चारों तरफ जंगल से घिरा हुआ है और बीच जंगल में ये मंदिर है। बहुत अच्छा मंदिर है। और ये मंदिर का नाम है गौरी शंकर जी नाम से ऐसा प्रचलित है ये मंदिर। तो चलिए आप लोगों को बता देते हैं कि वो मंदिर जिधर है उधर हम चल के आप लोगों को दिखा देते हैं। और बहुत ही अच्छा, यहाँ आने के बाद में आपको बहुत अच्छा शांति मिलेगा और बहुत चैनदार जगह है। तो चलिए उधर हम चल करके आप लोगों को दिखाते हैं कैसा जगह है। देखिए उधर जो सीढ़ी दिख रहा है वो सामने बाइक लगा हुआ है, उस पर उधर ही हम बाइक को खड़े किए हैं और सीढ़ी से नीचे उतरे। नीचे में देखिए अंदर में जो नीचे दिख रहा है डाउन गड्ढा है वहाँ पे, वो नदी है, झरना है छोटा मोटा। हमेशा यहाँ पे पानी रहता है, किसी भी मौसम में हमेशा पानी रहता है हमेशा। तो चलिए आप लोग देख लिए, ये देखिए चापाकल है, यहाँ से लोग पूजा करते हैं, जल को ढारते हैं भोले शंकर के पास। चलिए आगे हम मंदिर की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए मंदिर जाने का रास्ता है, इधर देखिए ये जो है ये मंदिर जाने का रास्ता है। तो चलिए चलते हैं मंदिर के पास। तो वीडियो के माध्यम से अंत तक बने रहें। ये देखिए ये रास्ता है मंदिर जाने का। और ये देखिए नदी है, हमेशा पानी रहता है इसमें। अभी तो कुछ कम हो गया है लेकिन फिर भी है, पानी है। ये मंदिर जाने का सीढ़ी है। इधर देखिए मंदिर है। इधर देखिए यात्री शेड है, ऊपर में लिखा हुआ है, जो जो बाहर के लोग आते हैं दर्शन करने के लिए तो इधर ही रुकते हैं। ये देखिए यात्री शेड लिखा हुआ भी, बनाया हुआ भी अच्छा खासा, बहुत सुंदर है। और इधर देखिए सामने में मंदिर है, तो मंदिर तरफ हम चलते हैं। देखिए दोस्तों ये मंदिर है, मंदिर का सीढ़ी है। तो मंदिर के ऊपर सीढ़ी के ऊपर चढ़े, ऊपर देखिए सामने माता रानी का मंदिर है, शेरा वाली माँ का। <clears throat> आप लोग भी दर्शन कर लें। और अभी सात बज के कुछ मिनट हो रहे हैं। माता रानी का मंदिर है, देखिए पूजा भी हो रहा है। हमारे जो यहाँ पे देखभाल करने के लिए जो रहते हैं पंडित जी के रूप में, और देखिए पूजा कर रहे हैं अभी। और इधर देखिए हमारे बजरंग बली जी का, हनुमान जी का झंडा लगा हुआ है, उनका स्थान इधर हुआ। और इधर आप लोगों को बता दें कि यहाँ देखिए हमारे शंकर जी हैं, भोले बाबा, इधर इनका वास है। तो देख लिए आप लोग, आप लोग भी दर्शन कर लें। और इधर देखिए दोस्तों नदी है, पानी खूब जमा हुआ है। देखिए चारों तरफ जंगल ही जंगल है, जंगल से घिरा हुआ है। तो चलिए ठीक है, ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि रोज़ हम वीडियो कोई भी अपडेट करें तो आप लोगों तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, माता रानी से आप लोग दर्शन कर ही लिए होंगे। तो देखिए हमारे पंडित जी हैं। पंडित जी प्रणाम।
खुश रहिए आनंद रहिए।
तो पंडित जी बताइए कि आप यहाँ कब से आप माता रानी का, भोले शंकर बाबा का आप सेवन कर रहे हैं?
यहाँ पर हम जो है से बारह साल से हैं।
कंटिन्यू।
इसके बाद हमारे पिताजी पूजा करते थे।
इसके पहले आपके पिताजी करते थे?
इस इसके पहले जो है से जनार्दन पाठक थे।
अच्छा अच्छा।
और उनके बाद सबसे पहले जो थे से जनार्दन पाठक थे।
हम्म।
इसके बाद सरजू पाठक थे, द्वारिका पाठक थे, तब हमारे पिताजी यहाँ पर
हम्म। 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 अच्छा पंडित जी, ये जो मंदिर है, ये मंदिर का निवास यहाँ कब से हुआ
ये जो है तो वहाँ पर उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनचास में स्थापित हुआ।
और कब हुआ और कैसे हुआ, वो भी थोड़ा बता दीजिए। उन्नीस सौ उनचास में। वो कैसे हुआ?
हाँ वो कैसे हुआ? जो यहाँ के कर्ता धर्ता हैं,
अच्छा अच्छा।
ये कमलेश्वरी प्रसाद, स्वर्गीय कमलेश्वरी प्रसाद जो है, वही यहाँ स्थापना किए थे शिव मंदिर का।
हम्म जी जी। हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा। और उसी टाइम से सेवन होते रहा।
हाँ।
और कब कब यहाँ मेला लगता है और कब कब लोग ज़्यादा यहाँ पे पहुँचते हैं दर्शन करने के लिए?
शिवरात्रि के दिन, मकर संक्रांति के दिन, सावन के महीना में, ऐसे तो बराबर ही आते रहते हैं।
अच्छा अच्छा। ओहो। ओ। अच्छा अच्छा। ओ तो आप किधर के रहने वाले हैं?
मेरा यहाँ से डेढ़ किलोमीटर घर पड़ेगा पिपरा कला।
ओ अच्छा अच्छा। तो चलिए ठीक है, आप अभी तो पूजा पाठ हो गया, आप चले जाएंगे, फिर शाम में आएंगे?
सामने नहीं आते हैं।
अच्छा, तो चलिए दोस्तों, आप लोग सुन लिए, देख लिए। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि किस एरिया में है, तो एरिया भी बता दिए हैं। तो आप लोग भी अगर चाहें माता रानी से दर्शन करने के लिए, हमारे भोले बाबा को दर्शन करने के लिए, इधर हमारे बजरंग बली जी, हनुमान जी, पवन पुत्र हनुमान जी हैं। तो अगर आप लोग भी चाहें दर्शन करने के लिए तो एड्रेस हम बता देते हैं, वो एड्रेस पर आप लोग आ जाएं। बहुत ही अच्छा जगह है और आप लोग भी आ कर के देखें यहाँ पर। चलिए thank you, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।